ताकत पैदा करो ताकत शक्ति है कहीं पहाड उठा लिए यह तुमको आज तक कोई नि मैं बता रहा हूं एक साल तैयारी करो तैयारी दो साल की होती मैं बता दे रहा हूं कोई कुछ भी कहें तैयारी दो साल की होती है इस देश में तो अजीव अजीव नशा है न है यहां आप में गोरा होना चाह रहा है फिर रहें हैंडसम लगा रहा है अरे ताकत पैदा कुरो ताकत शक्ति की पूजा होती है अगर गोरा होना इतनी बड़ी चीज होती तो भगवान अपने आपको गोरा करके ही पैदा होते भगवान प्रिश्मी तो काले हैं शक्ति है कहीं पहाड उठा लिए पहाड कोई आपनी उठा ले अभी तुम किसी सामने बुलट उठा लो ऐसे हाथ में पूरा मुहला तुम्हें नमस्ते करने लागे भईया नमस्ते कॉम्पटीशन को कॉम्पटीशन की तरह देखो रन्नीत बनाओ रन्नीत सीमित किताब हैं सीमित दस तारिक तक वीडियो आ जाएगी एकरा के चैनल पर यूट्यूब पर उसमें आपको पूरा हर सब्जेट क्यों पढ़ना है और कौन के सब्जेट की कौन सी किताब पढ़ रहा हूं कोई कुछ भी कहें तैयारी दो साल की होती है पहले साल सारे कॉंसेप्ट को तैयार करना और दूसरा साल उससे भी जरूरी जो दूसरे साल वाला प्रोजेक्ट नहीं करेगा उसका सेलेक्शन नहीं होगा सुन लो वह क्या है प्रप्रेशन की प्रैक्टेश यह तुमको आज तक कोई निम्हा बता रहा हूं एक साल तैयारी करो और कोशिश करो ग्रेजुएशन रहते ही एंसियाटी एंसियाटी कर डालो और देखा देखी मत करो यार तुम्हारे मन में एक्ष्या हो रही है तुमको लगरा नहीं मुझे करना चाहिए मैं करूँगा वैसे तो आईस की तैयारी सबको करनी चाहिए और दो अटम्ट देने चाहिए बस पहला अटम्ट में हो गया बहुत अच्छा बहुत अच्छा वेरे गुड नहीं हुआ दूसरे अटम्ट में रुखते हो तो फिर कोई ना कोई काम शुरू कर सिर्फ चार गंटे प्रैक्टिस करने की जरूरत रही कि उसके बाद बस मालब पिछले 25 साल में मैंने इतने प्रियोग किये कोई लड़का टीचिंग कर रहा था कोई डॉक्टर की प्रैक्टिस करने लगा कोई लॉयर हो गया और सबका सेलेक्शन हुआ दस दस साल मत बैठो और एक बाद 25 साल उमर हो जाए ना तो पिता जी से पैसे मत लिया करो चाह सब्सक्राइब करो एक साल पूरा कॉंसेप्ट तयार करो के पड़ाने कोई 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 जुरुत ने कभी तुम्हें कोई दिक्कत आये कोई परेशाणी हो जिंदगी मुश्किल में लगने लगे चारो और अंधेरा खोचा जाए आका रवदोजा से मिलना कोई यहां जिंदिगी में और मालिक से हमेशा कहना कि प्रभू संघर्ष ना खतामो प्रभू तुम राजा भी बनना चाहते हो के तो भाईया लडाई ना हो मास्टर दी ताभीज मिलेगी पर चौथा काम करना ही है जीवन मैंने कहा शुरुवात में संघर्ष है है वह तुम्हें एहसास होगा अभी थोड़े और बड़ा होगे तो एहसास होगा जब तुम क्लास 10 में थे तो पापा ममी कहते थे कि बेटा 10 के नंबर बहुत इंपोर्टेंट होते हैं बहुत वह तुम्हारी वो बरेली वाली मौसी के लड़का 98 लाया था अब तुम मर मर के 98.4 लाए फिर माबाब ने कहा कि 12 12 आखरी पढ़ाई है वेटा 12 आखरी फिर तुम जूझे 12 में पढ़े फिर 12 के बाद तुम आगे कॉंपेटिशन में फिर आयाइटी क्वालिफाई कर लिए तुमको लगा कि यार हम तो इंद्र के सिंगा सम्नों पैड़ गए लेकिन आयाइटी सबसे ज़्यादा दहे जिस देश में सिर्फ आईएस के लोगों को मिलता है अब तुम्हारे घरवालों ने चुनोती दे दी कि दोखो तुम आयाइटी क्वालिफाई कर चुके हो यार पर आईएस भी दे दो अब आईएस बन गए आईएस बन गए फिर तुम्हारे बॉस फिर पोस्टिंग कभी पूछो नहीं जितने भी ऑफिसर हैं इन लोगों से तो यह बिचारे कहते नहीं किसी से कुछ सबसे ज्यादा चुनोती यह लोग जहलते हैं एक शहर का आईपीएस सो नहीं सकता पुरे शहर के जिम्मेदारी उस्तुरक्षा अभी तो बड़ा मौच कर रहे हो तुम कल्याव आईपीएस इस जीवन में संगर्ष कभी खतब नहीं होगा पिर फिर संगर्ष से निपटने के लिए क्या करना है शक्ति प्यदा करने है शक्ति कहां से आएगी योग से ध्यान से आज के युवा की जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो बिना शक्ति के संगर्ष कर रहा तभी तो घुटका खा रहा है बदाम वाला तेल लगा रहा है बदाम वाला शेंपू लगा रहा है बदाम वाला साबून लगा रहा है खारा गुटका डियो लगा रहा है कॉम्प्लाइन आइम अ कॉम्प्लाइन बोई वाश्रूम में जाया छिपकली देका भी होस हो गया कि अंगे एक कॉंपलेंट नहीं पीता उस्तुर से घ।टका खाने से उत्सा पैदा नहीं होता अज़ता नहीं होता है अच्छा आध गुट का लेंटें अटले का लेगा इतना चैवल्ट के खायले गा शरीन में ताकते कहीं बास रड जाएगा कहीं पील पकड़ के हिलाएग थे इस शक्ति से उत्शा पाइदा होता है गुड़का खाने से उत्शा पार नहीं होता शक्ति से अगर रिक्षे वाले तो टी एस्पी हो जाए उल्टा सीधा कॉंसेट बना ली हो जीवन मैं इस देश की सबसे बड़ी विधा सबसे बड़ी और सबकी है वो इस देश में जो कुछ है वो सबका है इंडिया इस फोर इंडियन्स और जब हम इंडियन्स कहते हैं तो उसमें सब हैं हिंदू, मुसल्मान, सेख, एसाई, अपरकाश, लोवरकाश, सब का ये देश है, सब का, बराबर का, आजादी की लड़ाई पड़ोगे, सब ने खुर्बानी दी है, तो इस देश में जो कुछ भी है, वो सब का है, यार ध्यान का,